Question number 5, exercise 8.1, class 10th mathematics. Given क्या दिया है? सेक थीटा। सेक थीटा किसके बराबर होता है? कॉस का उल्टा होता है। कॉस होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, यह होगा hypotenuse upon base is equal to 13 upon 12। Calculate R other trigonometry ratio. R other trigonometries कौन से होते हैं? ये बाकी आपने ये सेक तो दे रखा है, यानी कि साइन, कॉस, टेन, कॉसेक और कॉट निकालना है, ठीक है ना। तो हम ये ट्रायंगल्स बना लेंगे एक प्यारा सा, ये राइट एंगल होता है, ठीक है ना। सेक ये एंगल इन्होंने थीटा दे रखा है, अब इसे यहाँ ए दो या बी दो कोई प्रॉब्लम नहीं होता, ठीक है ना। ए बी ने का ये एंगल थीटा, इसका अपोजिट साइड ये परपेंडिकुलर होगा। तो हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज 13 दे रखी है, 13 किलोमीटर सेंटीमीटर पता ही नहीं। बेस जो है 12 किलोमीटर दे रखी है, नहीं दे रखी है, तो इसे हम क्या मान लेते हैं, के मान लेते हैं, इसे भी हम के मान लेते हैं। If A C is equal to 13 K and A B is equal to 12 K, ठीक है, where k is a positive integer। ये हमारा के क्या है, कोई पॉजिटिव इंटीजर है, कोई पॉजिटिव नंबर है, ठीक है ना। By Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem क्या कहती है, perpend hypotenuse square is equal to base square upon plus perpendicular, perpendicular हमारा क्या है, B C square. A C is equal to 13 K square is equal to A B 12 K square plus B C square. तो ये हमारा बी सी आ जाएगा, ये कितना थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है 169 के स्क्वायर, ये इधर आ जाएगा minus 144 K square is equal to B C square. ये सब तो निकालना आता होगा। इसमें से 9 में से 4 के कितने बचे, 5 बचे, और 6 में से 4 के कितने बचे, 2 बचे। 2 K square is equal to B C square. तो इसका मतलब क्या हुआ, 5 K is equal to B C. B C हमारा कितना आ गया, 5 के आ गया। अब ये कहते हैं अदर Trigonometry रेशियो निकालनी है, वो भी निकाल देते हैं।
वो हमारी अदर Trigonometry रेशियोज कौन कौन सी है? सबसे पहले साइन है, वो भी एंगल में थीटा में दे रखा है। तो सबसे पहले हमारा sine theta perpendicular upon hypotenuse, हमारा परपेंडिकुलर कितना है? फाइव के, हाइपोटेन्यूज कितना है? थर्टीन के, के से के कटा फाइव अपॉन थर्टीन। दूसरा आता है कॉस थीटा, कॉस थीटा हमारा बरा-, बराबर होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस कितनी है हमारी? ट्वेल्व के, हाइपोटेन्यूज हमारी तो सेम ही रहेगी थर्टीन के, that is equal to twelve upon thirteen. Sine cos के बाद आता है हमारा tan, tan theta, tan theta किसके बराबर होता है? Perpendicular upon base, perpendicular five के, बेस ट्वेल्व के, के के ख़त्म, फाइव अपॉन ट्वेल्व, क्योंकि ये रेशियोज होते हैं, रेशियोज की कोई यूनिट होती है। टेन के बाद हमारा हमने क्या आता है? कॉसेक आता है, कॉसेक ले लो, कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा हमारा वन अपॉन साइन थीटा का उल्टा होता है, हमारा साइन थीटा कितना आया? Five upon thirteen, that is equal to thirteen upon five. फिर आता है सेक, सेक हमारा तो इन्होंने दे ही रखा था। फिर उसका आता है cot theta, cot theta, cot theta किसके बराबर होता है? One upon tan theta, tan theta का उल्टा होता है, टेन थीटा था five upon twelve, that is twelve upon five. ठीक है, सारे अदर Trigonometry रेशियोज आ गए। ओके, चाहो तो इसे लिख के भी कर सकते हैं, कॉस यहाँ पे लिख सकते हैं कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है, किसका है? साइन हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। तो पहले हाइपोटेन्यूज लिखो, फिर परपेंडिकुलर लिख लो, फिर ये, ये लिख लो। ठीक है, जैसे चाहे आप वैसे कर लो, समझ में आ गया होगा। ये इनको आप हमेशा याद रखो, क्वेश्चन बहुत ईजी था, कुछ नहीं था। इसमें क्या होता है, सिर्फ एक साइड निकालनी होती है और बाकी Trigonometry के रेशियोज में इसकी वैल्यूज पुट करनी होती है। और वो Trigonometry रेशियोज होती है sine theta, cos theta, tan, cosec, sec, cot, इसकी वैल्यूज आपको याद होनी चाहिए। Sine theta perpendicular upon hypotenuse याद करो, cos theta base upon hypotenuse याद करो, tan theta perpendicular upon base याद करो, cosec theta one upon sine theta यानी कि साइन थीटा का उल्टा होता है, यानी कि बे hypotenuse upon perpendicular, sec, sec theta cos का उल्टा होता है यानी कि सेक थीटा का हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस हो गई, कॉट थीटा टेन का उल्टा था यानी कॉट थीटा होगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर। ठीक है, ओके, ओके मतलब ओके।